हमारी गलत लाइफस्टाइल और खान पान की वजह से हमें कई सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। बात अगर खान पान की करें तो ज़्यादा मसालेदार खाना, ज़्यादा तेल वाला खाना और साथ ही जंक फूड से हमें पेट संबंधी कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि एसिडिटी, कब्ज़, पेट में जलन इत्यादि। वहीं हम योग के द्वारा इन चीज़ों को, इन सारी दिक्कतों से छुटकारा पा सकते हैं। हम जब भी ऐसी कोई दिक्कत होती है तो अंग्रेज़ी दवाइयों का सहारा लेते हैं, उससे थोड़ी देर के लिए आराम तो मिलता है, लेकिन यह बीमारी जड़ से ख़त्म नहीं होती। वहीं अगर नियमित रूप से योगाभ्यास किया जाए तो कब्ज़, एसिडिटी इत्यादि से हमेशा के लिए छुटकारा पाया जा सकता है।
योग के अनेक फ़ायदे हैं, जैसे कि आप सभी इसके बारे में परिचित हैं। और मेरे पास कई सारे व्यक्ति आते हैं जिन्हें अलग अलग प्रकार की समस्याएं होती हैं। तो योग करने से, क्योंकि ये शरीर के हर अंग पे काम करता है, आपकी जो बोन्स हैं, जॉइंट्स हैं, मसल्स हैं, ये तो आपके बाहरी अंग हो गए, लेकिन आंतरिक अंगों पे भी जो है योगा है बहुत अच्छे तरीके से वर्क करता है। यानी पवनमुक्तासन बहुत ही सरल अभ्यास है। सामान्य तौर पर इसको या तो शुरुआत में करा जाता है या फिर योग क्लास के अंत में इसको कराया जाता है। आ, लेकिन ऐसा माना जाता है कि पवनमुक्तासन करने से जो हमारे शरीर में गैस संबंधी जो समस्या होती है वो दूर हो जाती है। यानी कि ऐसे व्यक्ति जिनको गैस की वजह से काफ़ी समस्या होती है, पेट दर्द या फिर चेस्ट में पेन रहता है, ऐसे व्यक्ति अगर इस अभ्यास को करें तो वो गैस वाली जो समस्या है वो गायब हो जाएगी। इसीलिए इसका नाम पवनमुक्तासन रखा गया है। अगला जो आसन है वो है भुजंग आसन। भुजंग आसन जिसको कि अंग्रेजी में कोबरा पोज भी बोला जाता है, क्योंकि इसकी जो आकार है वो कोबरा स्नेक की तरह होती है, इसलिए इसको कोबरा पोज बोलते हैं। जिन भी व्यक्तियों को कमर दर्द की समस्या है उनके लिए अच्छा अभ्यास है। साथ ही साथ किसी को अगर स्लिप डिस्क है, साइटिक है, उनके लिए अच्छा अभ्यास है। हालांकि कोई भी आसन को हम अलग अलग तरीके से कर सकते हैं और जिस तरह से करेंगे उसके प्रभाव भी चेंज हो जाएंगे। तो अगर आपको अपनी कमर की जो मांसपेशियाँ हैं वो स्ट्रॉन्ग करनी है तो उसको हम अगर बैक की मसल्स का यूज़ करते हुए इस आसन को करेंगे, हाथों पे दबाव कम देंगे, तो आपकी जो बैक है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। साथ जो पाचन तंत्र है उसको भी स्ट्रॉन्ग करता है। जिन व्यक्तियों को मधुमेह की समस्या है उसमें भी थोड़ा बहुत लाभ होता है। हालांकि मधुमेह के लिए जो एकदम इफेक्टिव आसन हैं वो और है, लेकिन पार्शियल इफेक्ट जो है भुजंगासन का भी होता है। बालासन, सामान्य तौर पर जब हम बालासन को करते हैं तो इसको रिलैक्सेशन पोस्चर की तरह करा जाता है। जब भी योगा पोस्चर्स कर रहे हैं तो उसके दौरान में हम जो है बालासन को करते हैं। लेकिन अगर किसी भी व्यक्ति को जैसे स्टेनोसिस है, स्पाइनल स्टेनोसिस या फिर फेसल जॉइंट आर्थ्रोपैथी है, तो उस केस में अगर ऐसे व्यक्ति बैकवर्ड बेंडिंग के आसना करेंगे तो उनका पेन बढ़ेगा। तो उस केस में एज ए थेरेपी हम जो है बालासन को कर सकते हैं। हालांकि जिन व्यक्तियों को जिनका जो ब्लड प्रेशर हाई रहता है वो करेंगे तो उन्हें लाभ होगा। साथ
उत्तराखंड ऋषिकेश से ईशा बिरोरिया, लोकल eighteen के लिए।